पटना यूनिवर्सिटी के छात्र संघ चुनाव में पहले भूमिहारों का कब्जा होता था, लेकिन इस बार पासा पलट गया है। हमने एक खबर चलाई थी कि अगर बहुजन एकजुट हुए तो हार जाएगा भूमिहार और जीत जाएगा यादव मनीष कुमार। ये यादव मनीष कुमार जो हमने कहा था वो अध्यक्ष पद के लिए कहा था मनीष कुमार के लिए, जो कि जन अधिकार छात्र परिषद जो कि पप्पू यादव की पार्टी है उसके छात्र विंग से चुनाव लड़ रहे थे मनीष, और वो अध्यक्ष पद पर जीत गए हैं। भूमिहार एक भी सीट पर नहीं जीत पाए सेंट्रल पैनल पर, और जो पांच पद होते हैं उस पे से दो बहुजन पुरुष जीते हैं, एक महिला बहुजन, एक मुस्लिम पुरुष और एक जो सवर्ण जाति से कायस्थ जिसे लाला भी कहते हैं उससे महिला उम्मीदवार जीती है। तो कैसे मनीष जीते अध्यक्ष पद पर जो मनीष यादव हैं, हमने जो खबर चलाई थी कि अगर बहुजन एकजुट हुए तो हार जाएगा भूमिहार, जीत जाएगा यादव मनीष कुमार। तो मनीष कुमार कैसे जीते हैं ये हम बात करते हैं। छात्र नेता हमारे साथ अभी जुड़ेंगे Dharmendra Kumar, उनसे। पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव 2019 में जो हुआ अभी और उसका रिजल्ट आ गया है। रिजल्ट वही हुआ जैसा कि हम आपको खबर में बताए थे कि अगर बहुजन एकजुट हो गए तो हार जाएगा भूमिहार, जीत जाएगा यादव मनीष कुमार। जन अधिकार छात्र परिषद का गठबंधन एआईएसएफ से था और यही एक संगठन था जिसने ये जो गठबंधन था उससे अध्यक्ष पद पर ओबीसी समाज का कैंडिडेट खड़ा था और यही वो एकमात्र छात्र संगठन कहिए, गठबंधन कहिए, जिसमें सेंट्रल पैनल में दलित उम्मीदवार को लड़ाया गया था। बाकी एबीवीपी, छात्र जदयू और छात्र राजद, आइसा, एनएसयूआई, इन सब की बात करें तो ये सब अध्यक्ष पद पर अगड़ी जाति को उम्मीदवार बनाए थे, अगड़ी जाति के कैंडिडेट थे। और पटना यूनिवर्सिटी का जो इतिहास रहा है, कई साल बाद पटना यूनिवर्सिटी का छात्र संघ 2012 में हुआ था, 12-13 में, उसके बाद फिर 2017 और 18 में हुआ। इन तीनों साल के चुनाव में अगर देखें तो अध्यक्ष पद पर ज़्यादातर अध्यक्ष पद पर तीनों बार सवर्णों का कब्जा रहा है। और एक तरह से हमने पिछले वीडियो में कहा था कि अगर मनीष कुमार जीत जाते हैं ओबीसी तो पटना यूनिवर्सिटी का इतिहास बदल जाएगा और इतिहास बदल गया है। हमारे साथ Dharmendra Kumar हैं, छात्र नेता हैं, Activist हैं, इनसे बात करेंगे कि कैसे कैसे क्या हुआ, कैसे जीते मनीष कुमार यादव जन अधिकार छात्र परिषद के उम्मीदवार। क्या लग रहा था पहले से?
देखिए, जिस दिन प्रेसिडेंशियल डिबेट हुआ था उन्होंने जो है स्टेज पर जय भीम और जय मीम का जो है ना नारा लगाया और नारा से जो है ना पूरा कैंपस गूंजा था।
छात्र परिषद और एआईएसएफ की तरफ से आप तमाम इस प्रेसिडेंशियल डिबेट में आए साथियों का क्रांतिकारी इस्तकबाल पेश करता हूँ। जय जय भीम।
और यहाँ पे Ambedkar हॉस्टल जो है आ, पटना में चार हॉस्टल है, जो थियोसॉफिकल हो गया, अल्फाबाग हो गया, जी डब्ल्यू हो गया, बी आर Ambedkar हॉस्टल सैदपुर हो गया। यहाँ पे जितने भी यहाँ पे छात्र रहते थे वो जो है ये चीज़ें सुना जैसे ही कि नहीं, आज से इतिहास के पहले आज तक कभी भी जो है ना प्रेसिडेंट से जो भी चुनाव लड़ता था जय भीम का नारा नहीं लगाया था। लेकिन जी जी हाँ।
पहली बार पटना यूनिवर्सिटी छात्र संघ चुनाव में इस तरह से प्रेसिडेंशियल डिबेट में जय भीम का नारा लगा, और भी जन अधिकार छात्र परिषद के जो उम्मीदवार थे Manish Kumar वो लगाए थे।
जिस दिन मतलब मतदान हो रहे थे उसी दिन जो है Manish Kumar B R Ambedkar hostel में जो बाबा साहेब की प्रतिमा है वहाँ पे आकर के उन्होंने माल्यार्पण किए। उसके बाद प्रणाम करके उन्होंने वो यहाँ से एक अथी लिया, आशीर्वाद लिए कि आज मेरा जो है दिन अच्छे हो और ताकि हम आपके विचारधाराओं को आगे बढ़ाने का काम करें।
मतलब उन्होंने फेसबुक पे भी पोस्ट किया था और लिखा था कि आज के दिन की शुरुआत बाबा साहब।
जी, ये ये होता है जय भीम और बाबा साहेब की अति ताकत में जो आज वो जो है जय भीम का नारा लगाकर प्रेसिडेंट का पटना यूनिवर्सिटी का नेतृत्व करने जा रहे हैं।
अच्छा, जो Lalu Yadav के जो उम्मीदवार थे उनकी पार्टी के छात्र विंग के सी आर जे डी, वो जो प्रेसिडेंशियल डिबेट में भाषण दे रहे थे तो कहीं भी बहुजन और Dalit,
जी नहीं, वैसा कोई नहीं, जरा सा भी नहीं देखने को मिला था।
मतलब Lalu Yadav की विचारधारा दिखी नहीं।
जी नहीं नहीं, वो तो पैसा बल पे हमको लगता है खरीद लिया होगा टिकट उकट, उसी पे थी किया होगा, लेकिन वैसा कुछ नहीं।
तो छात्र आरजेडी की बात करें तो उससे जो अध्यक्ष पद के उम्मीदवार थे वो क्षत्रिय यानी Rajput जाति से थे। बड़ा आश्चर्यजनक, ऐसा क्यों कि आरजेडी ने Rajput उम्मीदवार क्यों उतार दिया?
पता नहीं अब उसका अथी संगठन का मामला है क्या।
कहीं इसका ये ये, ये तो नहीं कि जो हाँ।
सुन सुनिए ना, Rajput का तो उस संगठन में मतलब उतार ही दिया, लेकिन बहुजन के जितने भी यादव भी वहाँ पे बहुत सारे एक्टिव रहते हैं छात्र राजनीति में, लेकिन बस उन्होंने सिर्फ टिकट लिया, लेकिन अथी Lalu Yadav का जो है एक भी बार जो है ना अपना स्टेज के माध्यम से नहीं बोला।
हाँ।
और ये चीज़ें जो है ना कम से कम उनका संगठन के माध्यम से कम से कम उनको समझना चाहिए।
अच्छा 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 आरजेडी के उम्मीदवार थे अध्यक्ष पद पर, प्रेसिडेंशियल डिबेट में Lalu Yadav का नाम तक नहीं लिए, जबकि जेएनयू में जो Jayant Jigyashu चुनाव लड़े थे पिछली बार, या फिर Priyanka Bharti इस बार अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ी थी, दोनों ने जय लालू जय राबड़ी तक बोला था, Lalu Yadav की चर्चा तक, लेकिन प्रेसिडेंशियल डिबेट में आरजेडी का जो उम्मीदवार था अध्यक्ष पद का, Lalu Yadav का नाम तक नहीं लिया।
जी जी नाम तक नहीं लिया। जी हम्म, लेकिन नहीं नहीं यहाँ जी नहीं लिया गया था।
हाँ, तो ये आक्रोश था यादवों में कि Lalu Yadav की
बताइए। जिस नहीं नहीं उन जो भी वैसे लोग को खड़ा करता है ना उनका सीधा जो है ना आ, मतलब लालू और का जो विचारधारा है उनसे थोड़ा हट करके चल जाता है।
अच्छा, ये
और वो जो है ना हमेशा यही सोचता है कि आ, <clears throat> हमेशा जो है बहुजन के लोग को जो है थोड़ा पीछे करें, हम अपना जो भी मेन अथी यहाँ सेंट्रल पैनल पे अपना कब्जा बनाए रखें।
सेंट्रल पैनल पर जो पांच उम्मीदवार जीते हैं पटना यूनिवर्सिटी के छात्र संघ चुनाव में, हम पांचों के नाम बताते हैं और ये भी बताते हैं कि किस संगठन से वो चुनाव जीते हैं। तो सबसे पहले Manish Kumar यादव जो जीते हैं अध्यक्ष पद पर, वो छात्र जन अधिकार छात्र परिषद और एआईएसएफ के गठबंधन से जीते हैं, उसी से उम्मीदवार थे। उसके बाद उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष की बात करें तो Nishant Kumar सीआरजेडी यानी Lalu Yadav की पार्टी का जो छात्र विंग है सीआरजेडी छात्र राजद के उम्मीदवार थे। और उसके बाद महासचिव पद पर Priyanka Srivastva जीती है, एबीवीपी की उम्मीदवार Priyanka Srivastva थी। और संयुक्त सचिव की बात करें तो Aamir Raja ए एआईएसएफ और वही जन अधिकार छात्र परिषद जो पप्पू यादव की पार्टी है उसके गठबंधन से चुनाव जीते हैं। और ट्रेजरार जो पद है उससे चुनाव जीती है कोमल, जो कि आयसा की उम्मीदवार Komal Kumari.
देखिए, पांच सेंट्रल पैनल जो होता है, पांचों सेंट्रल पैनल पे जो है एक भी Dalit उम्मीदवार को नहीं उतारा गया था, जी नहीं।
कोई संगठन नहीं दिया था
लेकिन ए I S F plus जन अधिकार छात्र परिषद जो है Dalit उम्मीदवार को मतलब उतारा गया था जी जी, सेंट्रल कोषाध्यक्ष पे, जो यहाँ से भी मतलब ताल्लुकात रखते हैं बी आर Ambedkar हॉस्टल सैदपुर से।
सेंट्रल पैनल पे।
लेकिन ये जो है पटना यूनिवर्सिटी में कास्टिज्म भरी जो है ना यूनिवर्सिटी है, लेकिन वो वो नहीं जीत पाए क्योंकि सिर्फ उनको जो है ना संगठन से भले उसको दे दिया गया टिकट, बट आ, उनके लिए हो सकता है प्रचार उचार उतना सही से नहीं किए होंगे, इसलिए नहीं जीत पाए।
मतलब जन अधिकार छात्र परिषद और एआईएसएफ के तरफ से ही सिर्फ Dalit उम्मीदवार दिया गया सेंट्रल पैनल पर, और बाकी काउंसलर पद पर कहीं कोई संगठन के द्वारा Dalit उम्मीदवार दिया गया।
जन अधिकार छात्र परिषद और ए I S F ये दोनों जो है काउंसलर पोस्ट पे दिया गया था, दो गो पोस्ट दिया गया काउंसलर पे दिया था।
और एक, एक सेंट्रल पैनल
जैसे आ, जी, जिसपे एक वहाँ मगध महिला जो है वहाँ से एक आ, काउंसलर जीती हुए Shalini Choudhary नाम है उनका। उसके बाद पटना यूनिवर्सिटी दरभंगा उसमें जो है आ, प्रदीप कुमार जो ए I S F से दिया गया था काउंसलर पोस्ट पे, वो हार गया बट वो जीत गया है।
मतलब एक Dalit समाज की काउंसलर में जीती है Shalini Choudhary. तो मतलब इस तरह से देखें तो कहिए कि किसी भी छात्र संगठन की ओर से Dalit उम्मीदवार सेंट्रल पैनल या काउंसलर पर नहीं दिया गया। चाहे आरजेडी की बात करें, Lalu Yadav की पार्टी का जो छात्र विंग है जो हमेशा दलितों की बात करते हैं, सिर्फ बात करते हैं, लेकिन पटना यूनिवर्सिटी छात्र संघ चुनाव कराने की बात हो, वहाँ उम्मीदवार देने की बात हो, तो वहाँ पे Dalit उम्मीदवार काउंसलर में भी नहीं देते हैं। एबीवीपी से भी उम्मीद करना बेकार है क्योंकि वो सवर्णों की पार्टी है, सवर्णों का छात्र संगठन है। बाकी जदयू की बात करें तो सुपड़ा साफ हो गया, उसका भी एक भी पद पर जीत नहीं हुई। पिछली बार अध्यक्ष पद पर जेडीयू की जीत हुई थी। आयसा से भी इस बार एक भी Dalit उम्मीदवार नहीं दिया गया था। सिर्फ और सिर्फ कहें तो Dalit उम्मीदवार जन अधिकार छात्र परिषद और एआईएसएफ के गठबंधन की ओर से दिया गया था। उसका नतीजा दिखा कि अध्यक्ष पद पर पहली बार जाद जन अधिकार छात्र परिषद के उम्मीदवार जीते हैं पहली बार। और एक तरह से इतिहास बना है कि बहुजन समाज का कोई कैंडिडेट पटना यूनिवर्सिटी छात्र संघ चुनाव में आजकल के जनरेशन में जीता है। इससे पहले Lalu Yadav जो थे पटना यूनिवर्सिटी छात्र संघ चुनाव में यादव समुदाय के थे और वो चुनाव जीते थे। अब मनीष यादव जीते हैं। एक स्वाद चखने भर की देर है, अगर ये स्वाद चख लिए हैं बहुजन समाज के युवा, आगे भी ये निरंतर जारी रहेगा। अब तक यहाँ से अगड़ी जाति के उम्मीदवार अध्यक्ष पद पर जीत रहे थे, Manish Kumar जीते हैं। Manish Kumar को बहुत बहुत बधाई, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
Thank thank you sir.
चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं। चलते हैं, जय भीम जय भारत।